गुड आफ्टरनून एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म यानी कि यूट्यूब के चैनल पर। हम कवर कर रहे हैं current affairs on a weekly basis और आज हमारे लिए है छत्तीसगढ़ Current Affairs का डे, यानी कि जून हफ्ते, जून के दूसरे हफ्ते में जो भी हमारे लिए छत्तीसगढ़ या फिर राजकीय समसामयिकी है उन्हें आज हम डील करने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो हमारा फॉर्मेट रहेगा हम उसको देख लेते हैं। हमारा जो फॉर्मेट हम हमेशा हमेशा से यूज करते आ रहे हैं, इस हफ्ते हमारे लिए क्या-क्या महत्वपूर्ण चीजें रही हैं जो हमारे एग्जाम उपयोगी होगी हमारे लिए, जैसे कि शहरी स्थानीय निकाय चुनाव की तैयारियां शुरू हो गई हैं छत्तीसगढ़ में, है ना, यानी कि नगर निगम, नगर पालिका परिषद और नगर पंचायतों की जो आपकी क्या है, माफ कीजिएगा, नगर पंचायतों के जो चुनाव है उनका क्या कर दिया गया है, तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। ये हमारे लिए पहला महत्वपूर्ण चीज है। दूसरा है हमारा खाद्य प्रौद्योगिकी महाविद्यालय में कॉमन इंक्यूबेशन सेंटर एक बनाया गया है, क्या है इसके बारे में देखेंगे। फिर हम देखेंगे छत्तीसगढ़ में एक क्या चल रहा है, आम महोत्सव का आयोजन किया गया है। इसके बाद में एक ई संवीक्षा पोर्टल है हमारे छत्तीसगढ़ के जीएसटी विभाग द्वारा इसे क्या किया गया है, लॉन्च किया गया है, इसके बारे में थोड़ी इंफॉर्मेशन देखेंगे। और फाइनली हमारा जो न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी होने वाली है छत्तीसगढ़ की, उसके बारे में तैयारियां जो हैं वो पूर्ण कर ली गई हैं, उसके बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देखेंगे। इसके बाद में हम देखेंगे ऐसे चर्चित स्थान जो हमारे लिए जून महीने के दूसरे हफ्ते में क्या रही हैं, इंपॉर्टेंट रही हैं, उनको हम देखेंगे। जैसे कि कुम्हारी बांध जो रायपुर में है, दूसरा आपका रामतला और क्रांति बांध जो पंडरिया कबीरधाम में है, तीसरा है आपका मदकुई द्वीप जो बिलासपुर में है, और चौथा है आपके पास में क्या, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान। इसके बाद में हमारे पास एक रिपोर्ट है जिसके बारे में हम देखेंगे क्या, छत्तीसगढ़ फॉरेस्ट फायर एमआईएस की एक रिपोर्ट आई है जिसमें छत्तीसगढ़ के साथ साथ पूरे भारत में होने वाले क्या जो फॉरेस्ट फायर्स हैं उनसे संबंधित एक डेटा आया है। और उसके बाद हम देखेंगे पीपल इन न्यूज, जो लोग क्या है चर्चित व्यक्ति रहे हैं, चर्चित जो व्यक्ति रहे हैं, इनके बारे में भी हम देखेंगे। जैसे कि हमारे पास में कौन-कौन है, निशु सिंह है, बृजमोहन अग्रवाल है, अनिका जैन है और मधु यादव हैं। ये सभी वो व्यक्ति हैं जो जून के दूसरे हफ्ते में क्या रहे हैं, न्यूज में बने हुए रहे हैं। इसके बाद फाइनली हम आज का सेशन हमारा शुरू करते हैं। तो सबसे पहला है हमारा छत्तीसगढ़ में शहरी स्थानीय सरकार के चुनाव के लिए परिसीमन करने का क्या हो गया है, एक आदेश आ गया है। यानी कि हम सभी को पता है जो हमारा लोकतंत्र लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का एक उदाहरण है क्या आपका पंचायती राज और नगरीय निकाय। तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से, तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयानबे के माध्यम से देश में पंचायती राज को क्या मिली? एक संवैधानिक स्वरूप दिया गया। क्या दिया गया? एक संवैधानिक स्वरूप दिया गया। उसी प्रकार चौहत्तरवें संविधान संशोधन से, उसी प्रकार उन्नीस सौ बयानबे के चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से आपके नगरीय निकायों को भी क्या दिया गया? एक संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई। अब ये जो पंचायती राज है, ये ग्रामीण क्षेत्रों में स्वशासन संबंधित क्या बनाता है? आपके संवैधानिक प्रावधान बनाता है। और वहीं जो नगरीय निकाय है या फिर चौहत्तरवीं संविधान संशोधन है, ये शहरी क्षेत्रों में स्वशासन के लिए क्या बनाता है? मापदंड और प्रावधान करता है। ये दोनों ही बेहतरीन उदाहरण है किसके? लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के या फिर डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन के। इससे होता यह है, जो नीति निर्माण का पूरा का पूरा एक क्या है, ताकत है नीति निर्माण की, वो केवल और केवल राज्य सरकारों और केंद्र सरकारों के हाथ में ना रह करके क्या हो जाता है, आपके स्थानीय सरकारों के हाथ में भी आ जाता है, जिससे कि हम जो जनता है उनको ज्यादा से ज्यादा क्या मिलता है, प्रतिभागी करने का मौका मिलता है किसमें, नीति के निर्माण एवं क्रियान्वयन में, है ना। तो जो उन्नीस सौ बयानवे में चौहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से नगरीय निकायों की स्थापना की गई थी, उसी कड़ी में हमारे छत्तीसगढ़ में भी क्या है, त्रिस्तरीय नगरीय निकाय हैं। त्रिस्तरीय नगरीय निकाय यानी कि three tier, three tier urban local governance. और ये किस रूप में हमें देखने मिलती है? सबसे पहला हमको देखने मिलता है नगर निगम, दूसरा हमें देखना मिलता है नगर पालिका परिषद, और तीसरा हमें देखने मिलता है नगर पंचायत। ठीक है, ये वो हैं जो आपके नगरीय क्षेत्रों में स्वशासन के लिए क्या करते हैं, आपका प्रावधान करते हैं। ये वो तीन क्या है, संस्थानें हैं। अब इनमें चुनाव होना है कब? इसी साल 2024 के नवंबर दिसंबर में नगरीय निकाय के चुनाव होने हैं हमारे छत्तीसगढ़ में। नगरीय निकाय के क्या होने हैं? चुनाव होने, है ना। अब इन चुनावों से संबंधित क्या है आपका परिसीमन।
परिसीमन मतलब डीलिमिटेशन, डीलिमिटेशन। अब ये जो स्थानीय स्वशासन का पूरा आपका व्यवस्था है, इनमें क्या किया जाता है, जो आपके शहरी क्षेत्र होते हैं उन्हें अलग-अलग वार्डों, अलग-अलग वार्डों की संख्या में क्या कर दिया जाता है, बांट दिया जाता है। हर वार्ड से एक प्रतिनिधि को आप लोग प्रत्यक्ष रूप से चुन करके क्या करते हैं, नगर निगमों में पहुंचाते हैं। जिस प्रकार हम प्रत्यक्ष रूप से चुन करके लोकसभा में पहुंचाते हैं, प्रत्यक्ष रूप से चुन करके विधानसभा में पहुंचाते हैं, उसी प्रकार से हम अपने प्रतिनिधियों को प्रत्यक्ष रूप से चुन करके शहरी और ग्रामीण दोनों ही स्वशासनों की जो सरकारें होती हैं उसमें पहुंचाते हैं। तो इसके लिए आपके जो नगर निगम होता है, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन होता है, जो सबसे बड़ा अंग होता है किसका, स्थानीय स्वशासन, शहरी स्थानीय स्वशासन का, उसमें 40 से लेकर के 70 वार्ड्स होते हैं। मतलब 40 से लेकर के 70 प्रतिनिधियों को चुनने की एक व्यवस्था बनाई जाती है। ठीक है, 40 से लेकर के 70 वार्ड्स। नगर निगमों को कहां पर बनाया जाता है, उन नग, उन बड़े शहरी क्षेत्रों में गठित किया जाता है जहां की जनसंख्या 1 लाख या उससे ज्यादा होती है, और साथ-साथ जहां पर 10 लाख से ज्यादा हो जाती है जनसंख्या, 10 लाख से ज्यादा हो जाती है, वहां पर ये 70 की जगह क्या हो जाता है, अपर लिमिट जो है वो 80 वार्ड्स का हो जाता है। मतलब जो भी नगर निगम का क्षेत्र बनेगा उसमें न्यूनतम वार्डों की संख्या कितनी होगी, 40, अधिकतम वार्डों की संख्या कितनी होगी, 70। नगर निगम कहां बनाया जाएगा, 1 लाख से ज्यादा वाले आबादी वाले उन क्षेत्रों में जो क्या है, बड़े शहरी क्षेत्र हैं, वहां इनका गठन किया जाएगा। अगर 10 लाख से ज्यादा की जनसंख्या हो गई तो यहां पर 85 वार्ड जाएंगे, माफ कीजिएगा, 85 वार्ड्स यहां पर अधिकतम बनाए जा सकते हैं, ये हो जाएगा। इसके बाद में एक आपका क्या होगा, ये जो नगर निगम होंगे इसमें दो प्रमुख होंगे, एक आपका राजनैतिक प्रमुख होंगे या फिर पॉलिटिकल हेड होंगे, और दूसरे होंगे उसमें प्रशासनिक हेड या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव हेड। तो जो नगर निगम है उसके जो राजनैतिक प्रमुख होते हैं उन्हें हम बोलते हैं महापौर या फिर मेयर, महापौर या फिर मेयर, है ना। वर्तमान की व्यवस्था के हिसाब से जो आपके मेयर हैं उन्हें अप्रत्यक्ष रूप से चुना जाता है। अब देखिए ये जो 40 से 70 की वार्ड की संख्या है, यहां से जितने प्रतिनिधियों को हम चुन करके भेजेंगे इनको हम क्या करेंगे, प्रत्यक्ष रूप से चुनेंगे, मतलब हम मतदान करेंगे और तब जाकर के ये क्या हो जाएंगे, आपका नगर निगम के सदस्य बन जाएंगे। लेकिन इनका जो राजनीतिक प्रमुख होगा महापौर, है ना, इनका निर्वाचन कैसे हो रहा है, अप्रत्यक्ष। मतलब ये जो हम 40 से 70 वार्डों में से प्रतिनिधि चुनेंगे, ये अपने बीच में से एक अपना क्या चुनेंगे, नेता चुनेंगे, प्रतिनिधि चुनेंगे, और वो हो जाएगा क्या, आपका महापौर। इसी प्रकार हमारा जो नगर निगम होगा वहां पर एक क्या होंगे, प्रशासनिक हेड होंगे या फिर प्रशासनिक प्रमुख होंगे, जो होंगे कौन, कमिश्नर या फिर नगर निगम के आयुक्त। तो इतना हमारे पास में इंफॉर्मेशन है। बेसिक इंफॉर्मेशन किसके बारे में, नगर निगम के बारे में, क्योंकि current affairs की क्लासेस हैं इसलिए बहुत ज्यादा डेप्थ में नहीं जा रहे हैं, बिल्कुल ओवरव्यू देख रहे हैं। हम क्या देखें, चौहत्तरवां जो संविधान संशोधन है उन्नीस सौ बयानवे का, उसने क्या किया है, शहरी क्षेत्रों में स्वशासन की व्यवस्था की है। उस शहरी स्वशासन की, स्वशासन की जो व्यवस्था है उसमें छत्तीसगढ़ में कैसा हुआ है, त्रिस्तरीय हुआ है, मतलब तीन अलग-अलग स्तरों पर हमारी शासन होगा। एक क्या होगा, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन या फिर नगर निगम। दूसरा होगा हमारे पास में क्या, नगर पालिका परिषद या फिर म्युनिसिपल काउंसिल। और तीसरा होगा हमारे पास में क्या, नगर पंचायत या फिर नगर पंचायत। फिर नगर निगम में हमने देखा क्या, ये एक लाख से ज्यादा वाले उन क्षेत्रों में होते हैं जो बड़े शहरी क्षेत्र होते हैं, वहां इनका गठन किया जाता है। चालीस से सत्तर वार्डों में इन्हें बांटा जाता है एक पूरा नगर निगम के क्षेत्रों को, और हर वार्ड से एक क्या किया जाता है, प्रतिनिधि को प्रत्यक्ष रूप से चुना जाता है। फिर इनके एक क्या होते हैं, राजनैतिक प्रमुख होते हैं जिन्हें महापौर कहा जाता है, और ये अप्रत्यक्ष रूप से वर्तमान की जो व्यवस्था है उसमें ये चुने जाते हैं। किससे, अप्रत्यक्ष रूप से, मतलब ये जिन वार्डों से हम काउंसलर्स को या पार्षदों को चुनेंगे वो अपने में से एक क्या चुनेंगे, मेयर चुनेंगे। और एक इनके क्या होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव हेड होते हैं या प्रशासनिक प्रमुख होते हैं जिन्हें हम क्या बोलते हैं, कमिश्नर। और ये आईएएस रैंक के क्या होते हैं, ऑफिसर होते हैं। ये जो आपके राजनीति, ये महापौर हैं, इनका जो अप्रत्यक्ष चुनाव हो रहा है इसमें भी इस बार बदलाव देखने की संभावना है। हो सकता है जो पहले व्यवस्था थी, जैसा महापौर को हम प्रत्यक्ष रूप से चुनते थे, उसी प्रकार से हो सकता है इस बार दो हज़ार चौबीस में होने वाले चुनावों में हम महापौर को क्या करेंगे, प्रत्यक्ष रूप से चुनेंगे, है ना। तो ये अभी भविष्य के गर्भ में है ये इंफॉर्मेशन। जैसे ही हमारे पास इंफॉर्मेशन आती है हम तुरंत ही क्या करेंगे, आप लोगों को अपडेट करेंगे। दूसरा जो हमारे पास में, दूसरा जो हमारे पास में स्तर होता है, अगर हम एक पिरामिड बनाएं तो सबसे ऊपर हमें क्या देखने मिलता है, नगर निगम, नगर निगम। दूसरे स्तर पर हमें देखने मिलता है क्या, नगर पालिका परिषद। और तीसरे स्तर पर हमें देखने मिलता है क्या, नगर पंचायत। ठीक है, नगर निगम की इंफॉर्मेशन हमने देख ली है। नगर पालिका परिषद जो है छोटे और मध्य शहरी क्षेत्रों में बनाया जाता है, जहां की जनसंख्या बीस हजार से लेकर के एक लाख तक की होती है। यहां पर न्यूनतम आपके वार्डों की संख्या कितनी होती है, पंद्रह होती है। अधिकतम वार्डों की संख्या यहां पर कितनी हो जाएगी, चालीस हो जाएगी, है ना। न्यूनतम कितनी है, पंद्रह है, और अधिकतम कितनी हो जाएगी, चालीस वार्डों की संख्या हो जाएगी। फिर यहां पर भी एक कौन होंगे आपके, प्रशासनिक क्या होंगे, आ, प्रमुख होंगे और एक राजनैतिक प्रमुख होंगे। तो जो आपका नगर पालिका परिषद है वहां के जो प्रशासनिक अधिकारी होंगे उन्हें हम बोलेंगे चीफ म्यूनिसिपल ऑफिसर या फिर मुख्य नगर पालिका अधिकारी। जबकि वहां के जो राजनैतिक प्रमुख होंगे उन्हें हम बोलेंगे अध्यक्ष।
या फिर प्रेसिडेंट। और ये भी प्रेसिडेंट जो है वर्तमान परिस्थितियों, वर्तमान आपकी व्यवस्थाओं के हिसाब से इन्हें कैसे चुना जाता है? अप्रत्यक्ष रूप से चुना जाता है। तो ये 15 से 40 के जो वार्ड के प्रतिनिधि हैं उन्हें प्रत्यक्ष रूप से चुना जा रहा है, लेकिन यहाँ के जो राजनीतिक प्रमुख हैं जिन्हें अध्यक्ष कहा जा रहा है, प्रेसिडेंट कहा जा रहा है, उन्हें कैसे चुना जा रहा है? इनडायरेक्टली चुना जा रहा है, अप्रत्यक्ष। और इसमें भी बदलाव होने वाले हैं इस साल, है ना, ऐसा अभी तक के इंफॉर्मेशन आए हैं। लेकिन फिलहाल हमारे पास में जो इंफॉर्मेशन हम उसके हिसाब से पढ़ रहे हैं। राजनैतिक प्रमुख प्रेसिडेंट इनडायरेक्टली इलेक्टेड, जो एडमिनिस्ट्रेटिव हेड होगा उन्हें क्या बोलेंगे हम? Chief municipal officer. इसके बाद में हमारे पास तीसरा जो स्तर आ जाता है वो नगर पंचायतों का है। नगर पंचायतों को उन क्षेत्रों में गठित किया जाता है जो एक ट्रांजिशन के जोन में होते हैं, संक्रमणशील क्षेत्र में होते हैं, जो ग्रामीण इलाकों से वो अपना संक्रमण कर रहे होते हैं शहरी क्षेत्रों की ओर में, उन क्षेत्रों में क्या किया जाता है? नगर पंचायतों का गठन किया जाता है। और यहाँ पर दो बीस हजार से कम जनसंख्या वाले ऐसे क्षेत्र जो संक्रमणशील हैं, ट्रांजिशन जोन्स हैं फ्रॉम रूरल टू अर्बन, ऐसे क्षेत्रों में किया जाता है क्या? नगर पंचायतों का गठन। यहाँ पर भी जो आपके पॉलिटिकल हेड होंगे, राजनैतिक प्रमुख होंगे, उन्हें हम क्या बोलेंगे? प्रेसिडेंट या फिर अध्यक्ष बोलेंगे। और जो यहाँ पर आपके एडमिनिस्ट्रेटिव हेड होंगे या फिर प्रशासनिक प्रमुख होंगे उन्हें हम क्या बोलेंगे? यहाँ भी सीएमओ ही बोलेंगे, यानी कि चीफ म्यूनिसिपल ऑफिसर ही बोलेंगे। और यहाँ पर जो वार्डों की संख्या होगी ये भी बिल्कुल आपका नगर पालिका परिषद के ही बराबर 15 से लेकर के क्या होंगे, 40 वार्डों की यहाँ पर संख्या होगी। यहाँ के भी जो राजनैतिक प्रमुख होंगे, अध्यक्ष या फिर प्रेसिडेंट, इन्हें भी कैसे चुना जा रहा है? इनडायरेक्टली चुना जा रहा है। तो इन तीनों ही जो आपके स्तर हैं, नगर पालिका परिषद, नगर पालिका निगम और नगर पंचायत, इन तीनों के ही जो राजनैतिक प्रमुख होने वाले हैं, इस साल से हो सकता है हमें फिर से पहले जैसी व्यवस्था देखने मिले और हम इन्हें क्या करें, प्रत्यक्ष रूप से हम इन्हें चुन करके अपने निगमों में क्या करें, इनका दायित्व सौंपें। वर्तमान में हमारे पास में कितने कितने हैं ये देख लेते हैं हम। नगर पालिका जो निगम है ये हमारे पास में कितनी है, 14 है। नगर पालिका परिषद हमारे पास में कितने हैं, 48 हैं। और नगर पंचायत हमारे पास कितने हैं, 122 हैं। कुल मिलाकर हमारे पास जो शहरी स्वशासन की सरकारें हैं वो कितनी हैं, एक सौ चौरासी हैं। एक सौ चौरासी हमारे पास में क्या है, कुल मिलाकर के लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है, अर्बन लोकल सेल्फ गवर्नमेंट्स हैं। ठीक है, अब बात यह है इसमें पूरे के पूरे में चुनाव नहीं होने वाला है। इस बार जो चुनाव होने वाले हैं वो केवल और केवल 169, एक सौ उनहत्तर नगरीय निकाय क्षेत्रों में होने वाले हैं, जबकि जो 15 नगरीय निकाय हैं, जो 15 बचे हुए नगरीय निकाय होंगे उनका कार्यकाल 2025 में पूरा होगा, तो उनमें चुनाव बाद में होंगे। ठीक है, ये देख लेते हैं।
इन एक सौ चौरासी में से एक सौ उनहत्तर में चुनाव 2024 में होने वाले हैं, जबकि 15 निकायों में कार्यकाल 2025 तक जारी रहेगा। ये कौन-कौन से हैं इसको हम लोग देख लेते हैं। कौन-कौन से वो नगरीय निकाय हैं जहां पर इस साल हमारे चुनाव नहीं होने वाले हैं, ये हम लोग देख लेते हैं। तो ये हो गए आपके पास में भिलाई नगर निगमों की अगर हम बात करें, नगर निगमों की अगर हम बात करें तो ये कौन-कौन से हैं? भिलाई, भिलाई चरौदा और रिसाली और बीरगांव। तो चार ऐसे नगर निगम है जहां हमारे इस बार चुनाव नहीं होने वाले हैं। फिर जो नगर परिषद है, नगर पालिका परिषद, इसमें एक हो गया जामुल, दूसरा हो गया खैरागढ़, तीसरा हो गया सारंगढ़, चौथा हो गया बैकुंठपुर, पांचवा हो गया शिवपुर चर्चा। तो पांच ऐसे हमारे पास में क्या है, नगर पालिका परिषद है जहां पर चुनाव नहीं होने वाले हैं। और नगर पंचायत कौन कौन से हमारे जहां चुनाव नहीं होना है, ये है भैरमगढ़, भोपालपट्टनम, कोंटा, नरहरपुर, मारो और प्रेम नगर। तो कितने हो गए भाई, एक दो तीन चार पांच और छह। तो छह पांच ग्यारह और चार पंद्रह, पंद्रह ये वो नगरीय निकायों के क्षेत्र हैं जहां पर इस बार क्या नहीं होने वाले हैं, चुनाव नहीं होंगे। तो यहां से आप लोगों से सवाल मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में पूछ सकता है, निम्न में से कौन कौन से ऐसे निकाय के क्षेत्र हैं, नगरीय निकाय के क्षेत्र हैं जहां पर आपके चुनाव इस बार या तो नहीं होने वाले हैं या होने वाले हैं, दोनों ही स्वरूपों में आपसे सवाल पूछा जा सकता है। आगे चलते हैं। दूसरा है हमारे पास में जो इंपॉर्टेंट हमारे लिए, ये है कॉमन इंक्यूबेशन सेंटर। तो हमारे छत्तीसगढ़ में एक कॉमन इंक्यूबेशन सेंटर का क्या किया गया है, निर्माण किया गया है। कहाँ किया गया है? फूड टेक्नोलॉजी कॉलेज। और ये फूड टेक्नोलॉजी कॉलेज कहाँ पर है? इंदिरा गांधी एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी में पहला। और दूसरा हमारे लिए एक इंक्यूबेशन सेंटर का निर्माण कहाँ किया गया है? एग्रीकल्चरल कॉलेज जगदलपुर में। तो ये जो इंक्यूबेशन सेंटर है इसका काम होगा जितने भी आपके व्यापारी होते हैं, जितने भी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स होते हैं, फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, चाहे समूह हो चाहे व्यक्ति हो, ये सभी अपने कृषि संबंधित जो कुछ भी उत्पाद है उन्हें इन इंक्यूबेशन सेंटर्स में ला करके वहां पर उनका प्रोसेसिंग करके, मैन्युफैक्चरिंग करके कोई उससे दूसरा प्रोडक्ट भी बना सकते हैं, वो उनकी ब्रांडिंग कर सकते हैं, वो उनकी लेबलिंग कर सकते हैं, वो इस इंक्यूबेशन सेंटर के माध्यम से उनकी मार्केटिंग भी कर सकते हैं। मतलब ये वन स्टॉप सॉल्यूशन के रूप में इसे बनाया जा रहा है, किसे? इंक्यूबेशन सेंटर्स को। पूरे भारत में 77 बनाना है क्या इंक्यूबेशन सेंटर्स एग्रीकल्चर संबंधित, जिसमें से छत्तीसगढ़ में दो जगह बनने वाले हैं। एक कहां पर बनने वाला है? इंदिरा गांधी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में क्या है आपका फूड टेक्नोलॉजी कॉलेज। तो पहला सवाल तो आप लोगों से यही पूछा जा सकता है कि ये जो फूड टेक्नोलॉजी कॉलेज है ये छत्तीसगढ़ में कहां स्थित है? तो डायरेक्टली आपका आंसर हो जाएगा इंदिरा गांधी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में। यहाँ क्या बन रहा है? एक कॉमन इंक्यूबेशन सेंटर बन रहा है। दूसरा कहाँ बन रहा है? एग्रीकल्चर कॉलेज में, जो कहां पर है? जगदलपुर में।
क्या है ये? A common incubation centre has been build. कौन सी स्कीम के अंदर में? ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा आप लोगों के लिए, है ना। तो ये स्कीम है आपका PMFME, Pradhan Mantri formalisation of micro food processing enterprise scheme. इसको रट लेंगे आप लोग, Pradhan Mantri formalisation of micro food processing enterprises scheme. और इसमें पूरे देश में कितने इंक्यूबेशन सेंटर्स बनने हैं? 77 इंक्यूबेशन सेंटर बनने हैं। छत्तीसगढ़ में कितने बनेंगे? 2 बनेंगे। अब इसमें क्या होगा? Private individual firms, SHGs, farmer produce organizations can bring in the raw material and these can be processed, branded, marketed upon, है ना। प्रधानमंत्री सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण उद्योग उद्यम योजना का औपचारीकरण, ये स्कीम का नाम है। भारत में 77 बनने हैं, छत्तीसगढ़ में 2 बनने हैं, जिसमें निजी व्यक्ति, कोई फर्म, एसएचजी, एफपीओ अपना कच्चा माल ला सकते हैं और इन्हें संसाधित ब्रांड किया जा सकता है, विपणन किया जा सकता है, मार्केटिंग की जा सकती है। मतलब एक वन स्टॉप सॉल्यूशन बनने वाला है ये किसके लिए? एग्रीकल्चरल प्रोड्यूसेस के लिए। अब इसमें बेनिफिट क्या क्या होगा? एक तो जो छात्र हैं कहाँ के, इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय के लिए, उन, उनके साथ साथ जो किसान होंगे उन लोगों के लिए औद्योगिक भ्रमण कराया जाएगा, ताकि हमारी छत्तीसगढ़ जो है वो उद्योग के जो क्षेत्र है उसमें आगे बढ़े तेजी से। इसलिए क्या कराया जाएगा, किसानों को छात्रों के साथ औद्योगिक भ्रमण कराया जाएगा और साथ साथ इन्हें प्रशिक्षण भी दिया जाएगा, मतलब एक्सपर्ट्स के माध्यम से इन्हें ट्रेनिंग भी दी जाएगी। और साथ साथ जो अभी तक इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय के स्टूडेंट्स इंटर्नशिप करने के लिए दूसरी जगह जाना पड़ता था, अब वो ऐसा नहीं होगा। ये कहाँ हो जाएगा, हमारे उसको इंस्टीट्यूट यूनिवर्सिटी के अंदर में ही क्या हो जाएगा, इंटर्नशिप हो जाएगा। तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके बाद में हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, छत्तीसगढ़ में राज्य स्तरीय आम उत्सव मनाया जा रहा है, मतलब state level mango festival celebrate किया जा रहा है। कहाँ? हमारे छत्तीसगढ़ में। और छत्तीसगढ़ में कब से कब तक? 13 से लेकर के 15 जून तक। 13 से लेकर के 15 जून 2024 में क्या किया गया है, आम का उत्सव मनाया गया है, है ना, महोत्सव। और कहाँ मनाया गया है? ये भी आपका इंदिरा गांधी एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी में ही मनाया गया है। इसमें खास बात ये रही है, जापान में होने वाली एक आम की किस्म, यानी कि इसका नाम है मियाजाकी आम। ये आपका मियाजाकी मैंगो है जो कि कहाँ होता है, जापान में होती है। इसकी भी प्रदर्शनी लगाई गई है। और ये इतनी खास इसलिए है क्योंकि ये प्रति किलो 2,70,000 रुपए इसकी क्या है, कीमत है। मतलब एक किलो आम की कीमत है कितनी, 2,70,000 रुपए।
केवल और केवल जापान में होने वाली ये मियाजाकी आम को प्रायोगिक तौर पर, मतलब एक्सपेरिमेंटल बेसिस पर हमारे छत्तीसगढ़ के सूरजपुर के राजेंद्र कुमार गुप्ता भी क्या कर रहे हैं, उगाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसलिए ये हमारे लिए क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है क्या, हमारा मैंगो फेस्टिवल या फिर आम महोत्सव। इसमें जो अन्य जो बहुत special type of varieties of mangoes को क्या किया गया, एग्जिबिट किया गया है, उनमें से एक है सुंदर राज, हिमसागर, मालदा, चौसा, केसर, तोतापरी और मल्लिका। तो आप लोगों से हाल ही में एक आध दो महीने तक में ये इंपॉर्टेंट रहेगा फैक्ट, उसके बाद ये इंपॉर्टेंट नहीं रह जाएगा। एक दो महीने तक के आने वाले जो भी पेपर्स होंगे उनमें पूछा जा सकता है कि तोतापरी, मल्लिका, सुंदरराज, हिमसागर नामक जो, अ, किस्में हैं ये कौन से फल या फिर सब्जी से संबंधित हैं। ऑप्शन में आपको दे सकता है गेहूं, चावल, अ, मक्का और आम। इस प्रकार के सवाल आपसे यहाँ से पूछे जा सकते हैं। आगे चलते हैं। ई संवीक्षा पोर्टल राज्य कर मुख्यालय, राज्य कर विभाग छत्तीसगढ़ के डायरी और कंप्यूटर केंद्र द्वारा तैयार और लॉन्च किया गया है। मतलब ये क्या है, एक वेब पोर्टल है जिसका नाम है क्या, ई संवीक्षा। और ये किसके द्वारा बनाया गया है, राज्य कर मुख्यालय में जो डायरी और कंप्यूटर केंद्र है उनके द्वारा इसका क्या किया गया है, निर्माण और लॉन्च कराया गया है। वर्तमान में जो आपके राज्य मुख्य, राज्य के कर आयुक्त हैं यानी कि स्टेट टैक्स कमिश्नर हैं, उनका नाम है रजत बंसल। रजत बंसल ये क्या है आपके स्टेट टैक्स कमिश्नर है, आयुक्त हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट आप लोग के लिए नाम हो जाता है। आप लोगों से डायरेक्ट सवाल ये पूछा जाएगा, ई संवीक्षा पोर्टल का संबंध छत्तीसगढ़ के किस विभाग से है? तो आप लोगों को याद रखना है ये कौन से विभाग से है, जीएसटी विभाग या फिर कर विभाग से है, राज्य की कर विभाग से संबंधित है ई संवीक्षा पोर्टल। क्या है ये देखते हैं। इसका जो पूरा का पूरा फोकस एरिया होने वाला है वो कहां पर होने वाला है, monitoring of works undertaken by departmental officers, मतलब जो आपके विभागीय अधिकारियों द्वारा किए गए कार्य हैं उनकी निगरानी करने पर इसका फोकस होगा। दूसरा होगा इसका एप्लीकेशन के तहत प्राप्त डेटा का उपयोग राजस्व उद्देश्यों के लिए किया जाएगा, मतलब इसमें जो कुछ भी डेटा अपलोड किया जाएगा अधिकारियों के द्वारा, इंक्लूडिंग उनका जो महीने का मासिक डायरी होती है वो भी इसमें क्या किया जाएगा, अपडेट किया जाएगा। तो वो सभी डेटा को यूज करेंगे हम किसमें, फिर से रेवेन्यू के जितने भी मैटर्स होंगे उसमें। ये जो आपका पोर्टल होगा इसमें दो मॉड्यूल्स होंगे।
एक होगा आपका स्क्रूटिनी मॉड्यूल और दूसरा होगा एडजुडिकेशन मॉड्यूल, है ना। तो क्या क्या हो गया इसमें, दो मॉड्यूल्स हो गए, एक स्क्रूटिनी मॉड्यूल हो गया और दूसरा हो गया एडजुडिकेशन मॉड्यूल, ठीक है। और ये छत्तीसगढ़ में प्रशासनिक इकाइयों में सूचना और प्रौद्योगिकी के प्रयोग के लिए एक क्या है, बहुत बेहतरीन उदाहरण प्रस्तुत कर रहा है। तो आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा, ई संविक, संविका, ई संविका पोर्टल किससे संबंधित है? तो आप लोगों को ये ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसा कि हमने बताया स्टेट टैक्स कमिश्नर आपके कौन है, रजत बंसल हैं, ठीक है। इसके बाद में हमारे पास में जो अगला हमारा टॉपिक है वो है न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी। जैसा कि हम सभी को पता है, हमारी पिछली सरकार द्वारा 1 नवंबर 2019 से लेकर के 31 अक्टूबर 2024 तक छत्तीसगढ़ में क्या चल रही थी, औद्योगिक नीति चल रही थी या फिर इंडस्ट्रियल पॉलिसी चल रही थी, वो अब अपने अंतिम चरणों में आ चुकी है। हमारी वर्तमान की जो नई सरकार है उसने फिर से क्या कर लिया है, एक नई औद्योगिक नीति का क्या कर लिया है, लगभग लगभग गठन तय कर लिया है। सभी व्यापारियों से, उद्योगपतियों से, सभी प्रकार के वो लोग जो इस इंडस्ट्रियल पॉलिसी से क्या होने वाले, प्रभावित होने वाले हैं, उन सभी से चर्चाएं हो गई हैं, कैबिनेट मीटिंग्स हो गई हैं, सब कुछ हो गया है और फाइनलाइज कर लिया गया है किसको, न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी का एक ब्लूप्रिंट को। अभी न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी का जो एक आपका औपचारिक रिलीज है वो नहीं किया गया है। वो जिस दिन होगा हम इस न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी के ऊपर एक पूरा क्या बनाएंगे, अलग से वीडियो बनाएंगे, क्योंकि ये हमारे लिए, हमारे एग्जाम के लिए, साथ में हमारे उद्यमिता के लिए, हमारे छत्तीसगढ़ के लिए बेहद इंपॉर्टेंट होगा। तो हम कोशिश करेंगे ये न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी के ऊपर पूरा एक नया वीडियो बना करके जन सामान्य तक उसे पहुंचाने की कोशिश करेंगे, है ना। फिलहाल हमारे पास में जो इंफॉर्मेशन है उसको हम देख लेते हैं। ये जो लागू होगा ये पहला नवंबर 2024 से लेकर के 31 अक्टूबर 2029 तक के लिए लागू रहेगा। अभी जो है ये कब से कब तक है, पहली नवंबर 2019 से लेकर इकतीस अक्टूबर 2024 तक के लिए है। हमें ये पता चल रहा है कि छत्तीसगढ़ में 12 साल के बाद after 12 years global investors meet होने वाला है। मतलब पूरे विश्व से क्या होंगे, जो इन्वेस्टर्स होंगे वो छत्तीसगढ़ में आएंगे और हम क्या करेंगे, उनकी मेजबानी करेंगे। हम बताएंगे कि हमारे छत्तीसगढ़ में किन उद्योगों की असीम संभावनाएं हैं। हम बताएंगे कि हमारे छत्तीसगढ़ में टूरिज्म कितना अच्छा होता है। हम बताएंगे कि हमारे छत्तीसगढ़ में हम कितने हॉस्पिटेबल हैं, मतलब हम कितना मेहमान नवाजी से लोगों को रखते हैं। ये सारी चीजें हम बताने वाले हैं अभी किसमें, ग्लोबल इन्वेस्टर्स मीट होने वाली है। ये जो भाजपा का आपका मैनिफेस्टो रहा है चुनाव के पहले का, विधानसभा चुनाव के पहले का, उसमें भी इसकी बात की गई थी कि विश्व स्तरीय इन्वेस्टर्स का एक, निवेशकों का एक क्या करा जाएगा, मीटिंग ऑर्गेनाइज कराया जाएगा। तो ये हमारे छत्तीसगढ़ में 12 साल बाद होने वाला है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कहां पर होगा, कैसे होगा, जैसे जैसे इंफॉर्मेशन आएगी हम वैसे वैसे इसको डील करते चलेंगे।
दूसरा हमारे लिए कोरबा बिलासपुर का एक इंडस्ट्रियल क्या बनाने वाले हैं ये लोग, कॉरिडोर बनाने वाले हैं। मतलब कोरबा से बिलासपुर तक एक पूरा इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनाएंगे जहां पर बहुत सारी रियायतें मिलेंगी, बहुत सारे टैक्स में छूट मिलेगी, बहुत सारे अ, सस्ते दामों पर जमीनें मिलेंगी, इलेक्ट्रिसिटी मिलेगी, ताकि हमारे देश में, हमारे छत्तीसगढ़ में क्या हो, उद्योग को प्रोत्साहन मिल सके। और साथ साथ जो नवा रायपुर होगा हमारा, नवा रायपुर अटल नगर जो हमारे राज्य की राजधानी है, उसे IT और फार्मा हब के रूप में क्या किया जाएगा, विकसित किया जाएगा। फार्मा हब, फार्मा और IT hub के रूप में इसे क्या किया जाएगा, विकसित किया जाएगा। ये सारी इंफॉर्मेशन हमको मिल रही है किससे, हमारी नई औद्योगिक नीति के एक प्रारूप जो हमारे पास में आया है, मतलब ब्लूप्रिंट जो हमारे लिए आया है उसके हिसाब से। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब कुछ हमारे पास में ऐसे चर्चित स्थान है जो हमारे लिए जून के दूसरे हफ्ते में कंटिन्यूअसली बने रहे हैं। सबसे पहला है इसमें कुम्हारी डैम, और ये कुम्हारी डैम कहां पर है, रायपुर में है। ये हमारे छत्तीसगढ़ में अपने आप में एक स्पेशल चीज होने जा रही है, क्योंकि आज तक ऐसा हमारे छत्तीसगढ़ में कभी नहीं हुआ था। ये जो कुम्हारी डैम है ये रायपुर में 1927 में अंग्रेजों द्वारा बनाया गया था। आमूमन अमूमन जो होता है आपका, जो डैम्स होते हैं उन्हें किन्हीं नदियों नालों के ऊपर बनाया जाता है ताकि उसके पानी को रोक करके हम क्या करें, सिंचाई व्यवस्था के लिए उसका उपयोग करें, औद्योगिक, औद्योगिकरण के लिए उसका हम यूज करें, चाहे हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए हम उसका यूज करें। लेकिन ये जो बांध है ये किसी भी नाले, किसी भी नदी या किसी भी आपके अन्य जल के स्रोत पर नहीं बना है। ये केवल और केवल बनाया गया था ताकि जो हम बारिश के समय पे जो एक्सेस रन ऑफ होता है, यानी कि जो अत्यधिक बारिश से पानी वेस्ट हो जाता है, उस पानी को संग्रहित करके हम क्या कर सके, उसको कन्वर्ट कर सके बाद में सिंचाई के लिए और किसके लिए, औद्योगिक अपने कार्यों को। लेकिन आज तक ये जो डैम था ये कभी भर ही नहीं पाया। इसका आपका कुल मिलाकर के जो कैपेसिटी थी वो ग्यारह दशमलव तिरसठ मिलियन क्यूबिक मीटर्स थी। आज तक ये जो मैक्सिमम भर पाया वो मैक्सिमम ये भर पाया चार मिलियन क्यूबिक मीटर्स। तो कहीं ना कहीं ये पूरा का पूरा डैम ऐसा ही वेस्ट हो रहा था। इसको देखते हुए छत्तीसगढ़ की सरकार ने क्या किया है, जो आपका कृषि विभाग है या फिर हम बोले सिंचाई विभाग जो है छत्तीसगढ़ सरकार का, उसने बोला है कि इसे समोदा और महानदी नदियों से पाइपलाइंस के माध्यम से पाइपलाइंस के माध्यम से जोड़ दिया जाएगा। और जब इस समोदा और महानदी में क्या होगा, पानी ज्यादा होगा अभी मानसून के टाइम पर, उन सभी पानी को इसमें क्या कर दिया जाएगा, कुम्हारी डैम में आ, उस तरफ उसको फ्लो को बना दिया जाएगा और कुम्हारी डैम को भरा जाएगा।
इससे होगा ये, इस कुम्हारी डैम के आसपास लगभग 50 गांवों में जहां पर इरिगेशन की व्यवस्था उचित नहीं है, वहां पर अब क्या होगा, बहुत आसानी से लोगों को क्या मिल जाएगी, सिंचाई की व्यवस्था मिलेगी, कृषि में उन्नति होगी, हमारे किसान समृद्ध होंगे, हमारे गांव समृद्ध होंगे, हमारा उद्देश्य क्या हो जाएगा, पूरा हो जाएगा। तो ये अपने आप में एक क्या है, विशिष्ट प्रकार का एक आ, कार्य होने वाला है छत्तीसगढ़ में। कहां पर? कुम्हारी डैम में। कहां पर है ये? रायपुर में है। कब बना था? 1927 में बना था। कौन सी नदियों से इसे जोड़ा जा रहा है? समोदा और महानदी से। किस माध्यम से जोड़ा जा रहा है? पाइपलाइंस के माध्यम से। इसकी कुल क्षमता कितनी है? 11.63 मिलियन क्यूबिक मीटर है। आज तक मैक्सिमम कितना यूज किया गया है? 4 मिलियन क्यूबिक मीटर। और ये कितने क्षेत्र में सिंचाई व्यवस्था को ला सकता है? तो ये 2632 हेक्टेयर्स में क्या कर सकता है, सिंचाई व्यवस्था को ला सकता है। वही हमारा इंफॉर्मेशन है। दूसरा जो हमारे लिए स्थान हो जाएगा ये है रामतला और क्रांति जलाशय। रामतला और क्रांति जलाशय बेहद इंपॉर्टेंट है, बेहद इंपॉर्टेंट, क्योंकि हाल ही में बहुत ही विलुप्त प्राय एक पक्षी हमें यहां देखने मिला है जिसका नाम क्या है, blue tailed bee eater. Blue tailed bee eater, blue tailed bee eater इस पक्षी का नाम है। और ये पक्षी हमें झुंड के झुंड देखने मिला है कहां पर? हाफ नदी के किनारे, हाफ नदी के किनारे। तो ये हमारे पर्यावरण संबंधी एक बहुत अच्छी खबर है, क्योंकि ये आपका रामतला और क्रांति जलाशयों के पास में इतना अच्छा एक क्या बन रहा है, वेटलैंड बन रहा है, है ना, जहां पर ये जो ब्लू टेल्ड बी ईटर है जो बहुत कम देखने मिलती है, उन्हें अपने लिए एक उपयुक्त पर्यावरण वहां पर मिल रहा है, रहवास मिल रहा है और ये लोग यहाँ पर देखने मिल रहे हैं। तो आप लोगों से आगामी लगभग छह महीनों तक ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि रामतला और क्रांति जलाशय आपके कौन से नदियों पर स्थापित हैं। तो एक तो आपका हाफ नदी पर है, कौन से जिले में है, तो ये आपके कहां पर है, कबीर धाम जिले में है। और यहाँ पर कौन सी पक्षी देखने के लिए मिल रही है, तो ब्लू टेल्ड बी ईटर आप लोगों को देखने को मिल रही है। अगला जो है हमारे पास में मदकू द्वीप है। मदकू द्वीप हमारे लिए कहां पर है, शिवनाथ नदी पर बिल्ट है, शिवनाथ नदी पर बना हुआ क्या है ये मदकू द्वीप है, प्राकृतिक द्वीप है जो बिलासपुर जिले में स्थित है। और इसका नाम मेंढक जैसी आकृति के कारण क्या पड़ा है, मदकू द्वीप पड़ा है। तो आप लोगों से कोई वाइल्डली क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मदकू द्वीप का शाब्दिक अर्थ क्या है, मदकू द्वीप में मदकू का शाब्दिक अर्थ क्या है, तब आप लोग को पता होना चाहिए इसका जो लिटरल मीनिंग है वो क्या है आपका, फ्रॉग।
या फिर मेढक। और इसके ऐसे शेप होने के कारण इसको क्या बना है, ये नाम दिया गया है। कहां पर है? बिलासपुर में है, शिवनाथ नदी के किनारे पर है। और it is renowned for its ancient temples with historical and archaeological importance. मतलब यहाँ पर प्राचीन मंदिरों के लिए ये बहुत फेमस है जिनकी ऐतिहासिक एवं पुरातात्विक महत्व है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि इसे ही केदार तीर्थ के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है इसे? Kedar Tirth. Very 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 important. आप लोग इसे चार पांच सात आठ जितने स्टार मार्क करना चाहें उतने कर सकते हैं। ये क्या है? केदार तीर्थ के नाम से जाना जाता है। आपके छत्तीसगढ़ का ऐसा कौन सा स्थान है जिसे केदार तीर्थ या फिर हरिहर क्षेत्र केदार तीर्थ, हरिहर क्षेत्र केदार तीर्थ के नाम से जाना जाता है? केदार तीर्थ, हरिहर क्षेत्र केदार तीर्थ। कौन सा ऐसा जगह है जिसे इस नाम से जाना जाता है? Very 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 important. तो याद रखेंगे आप लोग ये कौन सा द्वीप है? मदकू द्वीप है। आगे चलते हैं। यहाँ का एक जो खास बात है मदकू द्वीप की, यहाँ पर वर्तमान में उन्नीस मंदिरों को क्या किया गया है? उन्नीस मंदिरों को खोद करके निकाला गया है। मतलब पुरातात्विक जो विभाग है छत्तीसगढ़ की, उसने उन्नीस मंदिरों को यहाँ पर क्या किया है? उत्खनन करके अनर्थ किया है। हिंदी वाला अनर्थ नहीं, इंग्लिश वाला अनर्थ है ना, ये आपका ये वाला अनर्थ, हिंदी वाला अनर्थ नहीं है ये। तो जो पुरातात्विक विभाग है उसने क्या किया है? उत्खनन करके इन्हें बाहर निकाला है उन्नीस मंदिरों को। और इन उन्नीस मंदिरों की खास बात यह है, जो बिल्कुल सेंटर का मंदिर है उस मंदिर को छोड़ करके जो बिल्कुल जैसे कि आपका एक से लेकर के कहां तक, आ, मतलब यहां पर आ गया आपका दसवां मंदिर, एक से लेकर के नौवें मंदिर तक और ग्यारहवें से लेकर के अठारहवें मंदिर तक, ये जो मंदिर हैं ये सभी के सभी आपके किस डायरेक्शन में इनका चेहरा है? इन सभी का डायरेक्शन है आपका पूर्व की दिशा में, है ना। मतलब ये सभी किस ओर देख रहे हैं? पूर्व की दिशा में इनका, इन मंदिरों का क्या है? डायरेक्शन है, चेहरा है। जबकि एकमात्र जो दसवां मंदिर है जो बिल्कुल इन सभी के बीचों बीच है, उस मंदिर का डायरेक्शन किस ओर है? उस मंदिर का डायरेक्शन पश्चिम की ओर है।
तो आज भी हमारे जो पुरातत्व विभाग के जितने भी आपके पुरातत्ववेत्ता हैं, आर्कियोलॉजिस्ट हैं, वो सभी इसका रीजन खोजने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर ऐसा क्या है जिसके कारण 18 में से 19 में से 18 मंदिर पूर्व की ओर उनका चेहरा है, जबकि एकमात्र जो दसवां मंदिर है जो बिल्कुल सेंटर में है वो उसका उसका चेहरा किस तरफ है, it is facing towards west. ठीक है, आगे चलते हैं। हमारा जो अगला है ये हमारा कांगेर वैली नेशनल पार्क है। कांगेर वैली नेशनल पार्क से एक बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही खुश कर देने वाली न्यूज हमारे पास में आ रही है। कांगेर वैली नेशनल पार्क जो हमारे छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है, यहाँ पर हम अपने छत्तीसगढ़ की जो राजकीय पक्षी है जिसे हम पहाड़ी मैना कहते हैं, उसका हम क्या कर रहे हैं, संरक्षण और संवर्धन करने की कोशिश कर रहे हैं। लगभग 20, 22, 25 साल से जब से हमारा छत्तीसगढ़ निर्माण किया गया है, एक नए राज्य के रूप में अस्तित्व में आया है, तब से हमने घोषित किया था किसे, हिल मैना या फिर पहाड़ी मैना को, जिसे जिसका नाम क्या है, साइंटिफिक नेम क्या है, ग्रैक्यूला रिलीजियोसा पेनिनसुलैरिस। इसे हमने अपना राजकीय पक्षी का दर्जा दिया था क्योंकि यह बिल्कुल विलुप्त प्राय थी। ऐसा था कि इसकी संख्या लगभग चार से पांच ही चिड़ियाएं बची थी। तो इनके संरक्षण करने के लिए हमारा एक वन महाविद्यालय है जगदलपुर में। क्या है हमारा फॉरेस्ट कॉलेज है जगदलपुर में, वन महाविद्यालय। ये जगदलपुर में स्थित एक क्या है, वन महाविद्यालय है। 20 सालों से यहाँ पर 10 पहाड़ी मैनाओं को क्या किया जा रहा था, संरक्षण करते हुए इनके इनका जो कुनबा है उन्हें बढ़ाने की कोशिश किया जा रहा था, मतलब इनकी संख्या को बढ़ाने की कोशिश की जा रही थी, लेकिन हमारे हाथ कुछ भी नहीं आ रहा था। उल्टा वहां पर क्या हो रहा था, इन पक्षियों की मृत्यु होती जा रही थी। तो लगभग आज से तीन साल पहले 2020-21 में साइंटिस्ट्स ने ये बोल दिया था कि जो पहाड़ी मैना है ये अब लगभग लगभग एक्सटिंक्शन के करीब आ चुकी है, अब ये विलुप्त हो ही जाएगी। और इसी समय पर जो हमारे पर्यावरण के विद हैं उन्होंने एक क्या किया, एक्सपेरिमेंट किया, और जो हम कैप्टिविटी में मतलब एक बंधक बना करके हम पहाड़ी मैना का क्या कर रहे थे, संरक्षण और संवर्धन कर रहे थे, उसकी जगह में अब इन्होंने क्या किया, उसके प्राकृतिक रहवास यानी कि उसे जंगलों में आर्टिफिशियल नेस्ट बना करके, आर्टिफिशियल घोंसले बना करके इन्हें क्या कर दिया गया, छोड़ दिया गया, और साथ साथ में इनके दाने पानी की व्यवस्था करने शुरू कर दी गई।
और इसे भगवान का चमत्कार ही कहा जा सकता है कि सन 2022 में इस एक्सपेरिमेंट के बाद अभी जो हमारे पास में रिजल्ट आए हैं उसमें हमारे पास पहाड़ी मैना की जो संख्या है वो 800 प्लस हो गई है। तो ये it is a fact to celebrate in whole of the state, लेकिन शायद इस फैक्ट को उतना ज्यादा मीडिया अटेंशन नहीं मिल पा रहा है। कोई बात नहीं, इसीलिए हम यहाँ पर हैं। हम जो सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, हम एटलीस्ट इस फैक्ट को क्या करेंगे, जनता तक पहुंचाएंगे कि हमारे लिए एक बेहद ही अच्छी खबर पहाड़ी मैनाओं के संरक्षण में आई है। तो 2022 में संरक्षणकर्ताओं ने इन पक्षियों को उनके प्राकृतिक आवास में संरक्षित करने का प्रयास करने की एक नई प्रथा शुरू की, जिसे हम इन सीटू कंजर्वेशन बोलते हैं। हमारे पास में जो एनवायरनमेंट का एक सब्जेक्ट होता है उसमें जो कंजर्वेशन होते हैं दो प्रकार से होते हैं। एक होता है इन सीटू कंजर्वेशन और एक होता है एक्स सीटू कंजर्वेशन। जो इन सीटू कंजर्वेशन होता है इसमें हम जिस भी जीव की या जिस भी आपके फ्लोरा फौना, जिसकी भी पादप की या फिर जानवरों की हम क्या करने वाले रहते हैं, संरक्षण करने वाले रहते हैं, उनको उनके प्राकृतिक आवास में उनका संरक्षण किया जाता है। जबकि एक्स सीटू कंजर्वेशन जो होता है, जब हम ये इन सीटू कंजर्वेशन तब करते हैं जब हमारे पास में जनसंख्या विलुप्त तो हो रही है, कम तो हो रही है, लेकिन अभी भी इतनी जनसंख्या है कि उन्हें हम उनके प्राकृतिक आवास में छोड़ सकते हैं, उनके साथ में जो खतरे हैं उन्हें हम झेल सकते हैं। लेकिन जैसे ही एक पर्टिकुलर पॉपुलेशन से कम हो जाता है किसी भी जीव या फिर पादप की जनसंख्या, और हमारे लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अब इनको हम इनको कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में रखें, बिल्कुल भी छोड़े ना, उस समय हम यूज करते हैं किसका, एक्स सीटू कंजर्वेशन का। तो उनको उनके प्राकृतिक रहवास से ला करके हम लेबोरेटरीज में या फिर आर्टिफिशियली बनाए हुए गार्डन्स में, इन जगहों पर उनके आ, उनके जीवित रहने के उपयुक्त जो कंडीशंस होती हैं उनको बना करके जब हम उनका संरक्षण करते हैं तब उनको हम बोलते हैं एक्स सीटू कंजर्वेशन। तो हमारे पहाड़ी मैना के लिए एक्स सीटू कंजर्वेशन घातक साबित हुआ, जबकि इन सीटू कंजर्वेशन हमारे लिए क्या हुआ, बहुत ही जबरदस्त आपका फल दे रहा है, है ना। तो पक्षियों की आबादी में उल्लेखी उल्लेखनीय वृद्धि हुई है, क्योंकि पहले यह माना जा रहा था कि केवल 5 से 10 पहाड़ी मैना थी, लेकिन अब 800 से अधिक दिखाई दे रही हैं। आगे चलते हैं, हमारे पास में एक पर्टिकुलर रिपोर्ट है जो हमारे छत्तीसगढ़ फॉरेस्ट फायर एमआईएस द्वारा जारी किया गया है। इसके बारे में भी हम देख लेते हैं। सन 2024 में हमारे पास हमारे छत्तीसगढ़ में 14,600 नवासी, चौदह हजार छह सौ नवासी फॉरेस्ट फायर, जंगल की आग हमें दर्ज करने को मिली है। मतलब 2024 में हमने 14,689 फॉरेस्ट फायर हमारे छत्तीसगढ़ में क्या हुए हैं, रिकॉर्ड किए गए हैं। और ये रिकॉर्ड होते ही हमारा छत्तीसगढ़ जो है वो पूरे भारत में फॉरेस्ट फायर के मामले में सर्वाधिक वनों के आग के मामले में पांचवा रैंक हासिल कर लेता है। जहां सबसे ज्यादा, जिस राज्य में सबसे ज्यादा फॉरेस्ट फायर हुए हैं वो है कौन सा राज्य, उड़ीसा का राज्य। दूसरा है आंध्र प्रदेश। और इस कड़ी में सबसे ज्यादा रैंक, सबसे ज्यादा फॉरेस्ट फायर होने वाले राज्यों के रैंक में हमारा छत्तीसगढ़ कौन से रैंक में आ गया है, पांचवें रैंक में आ गया है। छत्तीसगढ़ का जो बीजापुर जिला है, बीजापुर जिले में सर्वाधिक हमें क्या देखने मिला है, फॉरेस्ट फायर देखने मिला है, जो कितने हैं, 2286। दूसरे नंबर पर सुकमा है और तीसरे नंबर पर है सरगुजा। तो ये हमारे लिए डेटा आया है। किसका डेटा है ये, Chhattisgarh forest fire MIS, Chhattisgarh forest fire MIS की ये क्या है, रिपोर्ट है। ठीक है, अब देखिए हमारे ये कोई अच्छी बात तो है नहीं, फॉरेस्ट फायर इतने ज्यादा हो रहे हैं जिसमें छत्तीसगढ़ पांचवें रैंक पे आ रहा है, अच्छी बात तो है नहीं। तो इन फॉरेस्ट फायर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए पूरे इंडिया में जो प्रोग्राम्स चल रहे हैं उन्हीं प्रोग्राम के अंडर हमारा छत्तीसगढ़ भी पूर्णतः कवर है, है ना। तो देख लेते हैं ये कौन से हैं। Forests are connected to early warning system of forest survey of India. जो भारत का फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया है उसने एक क्या बनाया हुआ है, प्रणाली बनाई हुई है जो पूर्ण पूर्व चेतावनी प्रणाली है। इसके माध्यम से अगर जंगलों में टेम्परेचर बढ़ता है, टेम्परेचर अगर क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, तो इसकी भी जानकारी मिलती है। और टेम्परेचर अगर ज्यादा बढ़ते बढ़ते क्या हो जाता है, आग का रूप ले लेता है, तो उसकी भी जानकारी मिलती है। और इसे हम क्या बोलते हैं, कौन सी प्रणाली है ये, पूर्व चेतावनी प्रणाली, अर्ली, अर्ली वार्निंग सिस्टम। किसके द्वारा लगाया गया है, फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया। अब इसमें होता, और दूसरा इसमें क्या किया जा रहा है, फायर लाइंस बनाई जा रही हैं outside assisted natural reservation area, मतलब सहायता प्राप्त प्राकृतिक आरक्षण क्षेत्रों के बाहर अग्नि रेखाएं बनाई जा रही हैं। इसका मतलब यह है जो भी आपके प्रोटेक्टेड एरियाज हैं और संरक्षित एरिया।
वनों के रूप में प्रोटेक्टेड या संरक्षित जो क्षेत्र हैं उनके बाहर में फॉरेस्ट लाइंस बनाई जा रही है। मतलब वहां पर के पेड़ों की छोटे स्तर पर कटाई करके ऐसा एक गोल बना दिया जाता है ताकि अगर यहां से फॉरेस्ट फायर शुरू हुए और ये रेडियली सब तरफ क्या हो, बढ़ना शुरू कर दे, तो एक जगह पे जा करके इसे कोई वो ना मिले, फ्यूल ना मिल पाए, है ना, मतलब लकड़ी ना मिल पाए, घास ना मिल पाए। इसलिए क्या करते हैं, छोटे छोटे पैचेस बना दिए जाते हैं जंगलों के चारों तरफ, जहां पर कुछ भी ऐसी चीजें ना मिले जिससे फॉरेस्ट फायर इस ओर आगे बढ़ सके, है ना। और इसे ही क्या बोलते हैं, फायर लाइंस बोलते हैं। कहां पर? असिस्टेड नेचुरल रिजर्वेशन एरियाज में। इसके बाद में हमारा सैटेलाइट बेस्ड हम क्या करते हैं, इंफ्रारेड मॉनिटरिंग सिस्टम यूज करते हैं, जिसको हम बोलते हैं क्या, visual infrared imaging radiometer suite. और ये किसके माध्यम से होता है? Suomi national polar orbiting partnership spacecraft. अगर इसको रट सकते हैं तो रट लीजिएगा, ये आपके एग्जाम में काम आ सकता है, है ना। तो ये आपका क्या है, एक सैटेलाइट है जिसका नाम क्या है, Suomi national polar orbiting partnership spacecraft. इसमें एक डिवाइस लगा हुआ है जिस डिवाइस का नाम है visual infrared imaging radiometer suite. अब इसके माध्यम से क्या होता है, पूरे विश्व के जो आपका वेदर कंडीशंस है, मौसम की जानकारी है, उसको क्या किया जाता है, इंफ्रारेड विजुअल के माध्यम से रिकॉर्ड किया जाता है। मतलब ऊष्म के माध्यम से, ऊष्मा के माध्यम से क्या किया जाता है, इसको रिकॉर्ड किया जाता है। इससे हमको पता चलता है कि अगर किसी जंगल में तापमान बढ़ रहा है तो इस सैटेलाइट के, इस आपके रेडियोमीटर के माध्यम से सिग्नल्स पहुंच जाते हैं आपके राज्य और आपके राष्ट्र के जो फॉरेस्ट के डिपार्टमेंट्स हैं वहां पर, है ना। तो इसका नाम आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्या है स्पेसक्राफ्ट का नाम? Suomi national polar orbiting partnership spacecraft. इसमें जो लगा डिवाइस है वो कौन सा है? Visual infrared imaging radiometer suite. Short में अगर हम बोलें तो इसे बोलेंगे हम S N P P V I I R S. और इसका आप लोग देवनागरीकरण भी कर देंगे, एस एन पी पी। चलिए लिख ही देते हैं यहां पर, S N P P V I I R और एस। ठीक है, हिंदी में भी देख लीजिएगा, visual infrared imaging radiometer suite, Suomi राष्ट्रीय ध्रुवीय परिक्रमा भागीदारी अंतरिक्ष यान।
ये जो आपका एस एन पी पी के माध्यम से इस साल हमें दो लाख छिहत्तर हजार पांच सौ चेतावनियां मिली हैं, है ना, दो लाख छिहत्तर हजार पांच सौ चेतावनियां मिली हैं, जिनमें से एक लाख बयासी हजार दो सौ सतासी जंगल की आग थे। ठीक है, मतलब लगभग दो लाख छिहत्तर हजार चेतावनियां मिली, जिसमें से एक लाख बयासी हजार हमारे फॉरेस्ट फायर थे। किसके माध्यम से हमें मिला चेतावनी? S N P P V I I R S के माध्यम से। अब हमारे पास में कुछ ऐसे व्यक्ति हैं जो आ, चर्चा का विषय रहे हैं जून के दूसरे हफ्ते में, उनके बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले हैं हमारे पास में हबीब तनवीर। छत्तीसगढ़ के प्रसिद्ध क्या है, नाचा के कलाकार हैं हबीब तनवीर, और हाल ही में छत्तीसगढ़ में उनकी स्मृति दिवस मनाई गई है, यानी कि उनकी आ, मृत्यु दिवस मनाया गया है उनका, आ, शहादत दिवस कहा जाता है जिसे। तो इसे हम छत्तीसगढ़ में रिमेम्बरेंस डे के रूप में हम क्या कर रहे हैं, सेलिब्रेट कर रहे हैं। किनका? हबीब तनवीर का। इनका जन्म 1 सितंबर 1923 को हुआ था और इनकी मृत्यु हुई थी 8 जून 2009 को। छत्तीसगढ़ के ये क्या है, प्रसिद्ध नाचा के कलाकार हैं, नाचा फेम ऑफ छत्तीसगढ़ हैं। ये इन्होंने क्या किया है, एक पायनियरिंग वर्क किया है उर्दू और हिंदी थिएटर में। He is renowned for his works with Chhattisgarh tribals as Naya theatre founded by him in 1959 at Bhopal. मतलब भोपाल में नया थिएटर नामक इन्होंने एक थिएटर क्या किया था, निर्माण करवाया था, जिसमें छत्तीसगढ़ के आदिवासी लोक संस्कृति के ऊपर इन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, जिसके लिए ये विश्व प्रख्यात हैं। और इन्हीं के कारण इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया था 1983 को, पद्म भूषण से सम्मानित किया गया सन 2002 में। और इन्होंने एक और थिएटर का गठन किया था, इसका नाम क्या है, हिंदुस्तान थिएटर, जो कि 1954 में दिल्ली में किया गया था, है ना। तो हबीब तनवीर कौन है? छत्तीसगढ़ के एक बहुत ही प्रख्यात नाचा कलाकार हैं, जिन्होंने अपने नया थिएटर उन्नीस सौ उनसठ के माध्यम से छत्तीसगढ़ की जो जनजाति है उन्हें लोक संस-, उनकी लोक संस्कृति को नाचा के माध्यम से क्या किया, पूरे विश्व विख्यात किया, जिसके कारण इन्हें उन्नीस सौ तिरासी में क्या मिला, पद्मश्री से सम्मानित किया गया और 2002 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। इन्होंने हिंदुस्तान थिएटर का भी क्या किया, निर्माण करवाया उन्नीस सौ चौवन, जो कि दिल्ली में कराया। इनकी कुछ, अ, फेमस वर्क्स हैं, यानी कि इनके कुछ क्या है, अ, प्रसिद्ध कृतियां हैं, जैसे कि चरणदास चोर।
चरणदास चोर, आगरा बाजार, माटी के गाड़ी, ये सभी आपसे अगले लगभग छह महीनों तक इंपॉर्टेंट हो जाएंगे कि चरणदास चोर, आगरा बाजार या फिर माटी की गाड़ी नामक विशिष्ट जो कृतियां हैं ये किन लेखक की है या किन के द्वारा रचित हैं। तब आपको पता होना चाहिए ये किन के द्वारा है, ये है आपके हबीब तनवीर के द्वारा, ठीक है। दूसरी हमारे पास में आ जाती है निशु सिंह। ये छत्तीसगढ़ की बिलासपुर में रहने वाली एक क्या है, पर्वतारोही है, माउंटेनियर है, और इन्होंने भारतीय ध्वज लहराया है वर्तमान में कहां पर, माउंट एवरेस्ट, जो कि पूरे विश्व की सबसे ऊंची चोटी है। तो निशु सिंह कौन है, एक माउंटेनियर है, कहां से है, छत्तीसगढ़ के बिलासपुर से हैं। इन्होंने वर्तमान में कहां पर, यानी कि इसी जून महीने में कहां, माउंट एवरेस्ट में अपना क्या फहराया है, भारतीय तिरंगा लहरा फहराया है, लहराया है, ठीक है। तीसरे हमारे पास में जो व्यक्ति हैं वो हैं बृज मोहन अग्रवाल। अब ये बृज मोहन अग्रवाल जी हमारे लिए इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाते हैं क्योंकि इनके पास में डुअल मेंबरशिप आ गई है, मतलब ये पहले से हमारे राज्य की विधायिका के सदस्य रहे हैं, उसके बाद इन्होंने लोकसभा के चुनाव भी लड़ा और लोकसभा के भी सदस्य ये बन गए हैं। तो साथ साथ में ये हमारे राज्य के क्या हैं, स्कूली शिक्षा के मंत्री हैं, पर्यटन एवं संसदीय कार्य मंत्री भी हैं। अब यहाँ पर बात यह है क्योंकि इन्होंने दोनों ही मेंबरशिप ले ली है, मतलब राज्य की विधायिका की भी सदस्य मिल गई है और साथ साथ इन्हें लोकसभा की सदस्यता भी मिल गई है, तो इन्हें चौदह दिन के अंदर, विद इन फोर्टीन डेज, इन्हें क्या करना होगा, अपनी राज्य की विधायिका से इस्तीफा देना होगा, तब जाकर के ये क्या रह सकते हैं, ये रह सकते हैं एक लोकसभा के सदस्य, है ना। लेकिन थोड़ी सी अभी इनके ऊपर वो बनी हुई है, सब सारी निगाहें इनके ऊपर हैं कि ये राज्य की विधायिका से इस्तीफा देते हैं या फिर लोकसभा की सदस्यता से इस्तीफा देते हैं, क्योंकि अगर ये चौदह दिन के अंदर अंदर इन्होंने अपना इस्तीफा नहीं दिया तो इनका जो सीट होगा लोकसभा में वो क्या माना जाएगा, रिक्त माना जाएगा, है ना। तो इसी से रिलेटेड हमारा कुछ इंफॉर्मेशन है, बेसिक इंफॉर्मेशन, हम उसको देख लेते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ एक, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ एक में आप लोगों को बताया जाता है किसके बारे में, डुअल मेंबरशिप के बारे में, द्विसदस्यता के बारे में। मतलब इसमें यह बोला जाता है कोई भी व्यक्ति संसद के दोनों सदनों का सदस्य नहीं रहेगा। ये आपका एक सौ एक का खंड एक के बारे में अभी हम लोग बात कर रहे हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ एक खंड एक के बारे में हम बात कर रहे हैं, जिसमें बोल रहा है क्या, कोई भी व्यक्ति संसद के दोनों सदनों का सदस्य नहीं होगा तथा संसद द्वारा विधि द्वारा यह प्रावधान किया जाएगा कि जो व्यक्ति दोनों सदनों का सदस्य चुन लिया गया है वह किसी एक सदन या दूसरे सदन में अपना पद त्याग दे। तो जो एक सौ एक का क्लॉज एक है, ये किसके बारे में बात कर रहा है, संसद के दोनों सदनों के बारे में।
संसद के दोनों सदनों के बारे में, मतलब राज्यसभा और लोकसभा दोनों में एक साथ अगर कोई व्यक्ति चुन लिया गया है तब की बात है, या फिर कोई व्यक्ति पहले से किसी एक सदन का आपका क्या रहा है, मेंबर रहा है, और वो दूसरे किसी सदन का क्या बन गया है, चुनाव लड़ के मेंबर बन गया है, उन दोनों स्थिति में बात कर रहे हैं तब वो कौन यहाँ का जवाब दे रहा है आपका 101 का खंड एक। जबकि वहीं 101 का खंड दो जो है वो किसके बारे में बात कर रहा है, वो बात कर रहा है कोई भी व्यक्ति संसद तथा राज्य विधानमंडल के किसी सदन का दोनों का सदस्य नहीं होगा, और यदि कोई व्यक्ति संसद का और राज्य विधानमंडल के किसी सदन दोनों का सदस्य चुन लिया जाता है तो राष्ट्रपति द्वारा बनाए गए नियमों में विनिर्दिष्ट अवधि की समाप्ति पर संसद में उस व्यक्ति का स्थान रिक्त हो जाएगा जब तक कि उसने राज्य विधानमंडल में अपने स्थापना के पहले त्याग पत्र ना दिया हो। तो देखिए यहां पर हम लोग मेनली किस किस की बात कर रहे हैं, दो चीजों की बात कर रहे हैं। एक तो हम डुअल मेंबरशिप की बात कर रहे हैं, मतलब अगर कोई व्यक्ति एक साथ दो जगह चुना जा सक, चला गया है, मतलब दो जगह चुन लिया गया है, तो उसमें सबसे पहला हमने बात की संसद के दोनों सदनों की। फिर हम बात कर रहे हैं किसकी, संसद के किसी एक सदन में ही, किसी एक सदन में दो सीटों पर अगर कोई व्यक्ति चुन लिया जाता है। तीसरा हम बात कर रहे हैं संसद के किसी सदन के साथ साथ किसी राज्य की विधायिका। ये तीन कंडीशंस हो सकते हैं जब किसी को क्या मिलता हो, डुअल मेंबरशिप मिल जाता हो। अब देखते हैं एक एक करके कि इन सब में क्या मैटर होगा, है ना। देखिए अगर कोई व्यक्ति, पहला हमारा क्या है, संसद के दोनों सदनों, मतलब यदि राज्यसभा और लोकसभा में दोनों के लिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद 101 के साथ साथ जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा अड़सठ के खंड एक में ये बोला गया है, अगर राज्यसभा और लोकसभा दोनों में ही एक साथ कोई चयनित हो जाता है तो उसे 10 दिन के अंदर दस दिन के अंदर क्या बताना होता है कि वो कौन से कौन से सदन में रहेगा, क्या वो राज्यसभा में रहेगा या लोकसभा में रहेगा। इसका मतलब यह है कि दस दिन के अंदर उसे जिस सदन में रहना है उसको छोड़ करके दूसरी सदन में उसने क्या करना होगा, इस्तीफा दे देना होगा। अगर दस दिन के अंदर उसने इस्तीफा नहीं दिया तो उसकी राज्यसभा की जो सीट होगी उसे क्या मान लिया जाएगा, रिक्त मान लिया जाएगा। और ये हमसे कहां से मिल रहा है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ एक के खंड एक। जब उसको हम पढ़ेंगे किसके साथ में, आपका जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के धारा अड़सठ खंड एक के साथ में पढ़ेंगे, तब हमको यह पता चलेगा क्या दस दिन के अंदर में अगर दोनों सदनों में से किसी एक में से वो इस्तीफा नहीं देता है तब उसका इस्तीफा कहां से माना जाएगा, राज्यसभा से उसकी पद को रिक्त मान लिया जाएगा। अब दूसरी बात यह है कि अगर कोई व्यक्ति पहले से ही किसी सदन का क्या है, सदस्य है, मान लेते हैं कोई व्यक्ति लोकसभा का या राज्यसभा का पहले से सदस्य है और उसके बाद में उसने क्या किया है, चुनाव लड़ लिया है दूसरे सदन का। मान लेते हैं कोई व्यक्ति लोकसभा का क्या है, सदस्य है और उसने साथ साथ क्या कर लिया है, राज्यसभा का चुनाव बाद में लड़ा है, है ना। तो एक का सदस्य होते हुए दूसरे का और चुनाव लड़ने के बाद में वो चुनाव जीत भी गया है, तो जिस दिन वो चुनाव जीत जाएगा उस दिन ऑटोमेटिकली वो पहले जिस सदन का सदस्य रहा है वहां से उसकी सदस्यता खत्म कर दी जाएगी। वहां पर उसके पास ऑप्शन नहीं होगा कि अब आप दस दिन या चौदह दिन में डिसाइड कीजिए कि कहां रहना है। अगर वो पहले से सदस्य है, दूसरे सदन का उन्होंने चुनाव जीत लिया है, मतलब पहले जो सदन था वहां पर उसका चुनाव क्या हो जाएगा, रद्द मान लिया जाएगा। तो ये बात हो गई किसकी, हमारा पहला, अगर संसद के दोनों सदनों में हमारा बात की जाए तो। अब दूसरा अगर क्या है, संसद के किसी एक सदन में ही दो सीटों पर अगर चुनाव जीत जाते हैं तब की स्थिति में क्या होगा, है ना। तब की स्थिति में जो हमारा रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट है या फिर जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन है, उसके धारा क्रमांक तैंतीस के खंड सात में यह बताया गया है कि उन दोनों सीटों में से उन्हें यह बताना होगा कि वो कौन सी सीट से लोकसभा के सदस्य बने रहेंगे या फिर राज्यसभा के सदस्य बने रहेंगे। कितने दिनों के अंदर, चौदह दिनों के अंदर। अगर उन्होंने ये नहीं बताया तो उनका दोनों ही सीटों से सदस्यता क्या कर दी जाएगी, खत्म कर दी जाएगी। तो अगर चौदह दिन के अंदर उन्होंने नहीं बताया तो दोनों सीटों से क्या हो जाएगा, सदस्यता समाप्त। ठीक है, तो ये हो गया हमारा दूसरा मामला। कौन सा वाला, संसद के किसी एक सदन में दो सीटों पर जब चुनाव होंगे या फिर जीत जाएंगे तब की बात। अब तीसरे में हमारा क्या आ गया, संसद के किसी सदन और राज्य की विधायिका दोनों में एक साथ अगर मामला हो गया तब क्या होगा, है ना। मतलब दोनों में एक साथ वो निर्वाचित हो गए तब की स्थिति में क्या होगा। तब की स्थिति में हम बात करेंगे किसके बारे में, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ एक का खंड दो और साथ में आपका section two of सेक्शन टू नहीं है, ये आ गया आपका रूल नंबर टू, कहाँ का, prohibition of simultaneous membership rule 1950, यानी कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 101 खंड दो के साथ साथ हम पढ़ेंगे किसको, आ, एक साथ सदस्यता निषेध 1950 के अधिनियम की नियम नंबर दो की, और इसमें बोला जाएगा राज्य विधानसभा के सदस्य जो लोकसभा के लिए चुने गए हैं उन्हें भारत के राजपत्र या राज्य की आधारिक राज्य आधिकारिक राजपत्र में प्रकाशन की तारीख से जो भी बाद में हो इसे घोषणा के चौदह दिनों के भीतर अपनी सीटों से इस्तीफा देना होगा। ऐसा ना करने पर लोकसभा में उनकी सीटें स्वतः ही रिक्त हो जाएंगी। मतलब ये बोल रहा है कि जैसा कि बृजमोहन अग्रवाल जी हमारे क्या है, राज्य विधायिका के क्या है, सदस्य हैं, तो उन्हें जो उनका उसके बाद में उनका चुनाव किसमें किया गया है, आपके लोकसभा के। अब जो लोकसभा चुनाव के परिणाम हमारे भारत की राजपत्रक में क्या किए जाएंगे, आपके <clears throat> जारी किए जाएंगे, पब्लिश किए जाएंगे, उस दिन से लेकर के चौदह दिन के अंदर अंदर उन्हें अपने राज्य की विधायिका से क्या करना होगा, इस्तीफा देना होगा। किस दिन से, जिस दिन से उनके चुनाव को क्या किया जाएगा, भारत की राजपत्रक में प्रकाशित किया जाएगा, उस दिन से लेकर के चौदह दिन का समय उनके पास में होगा, उसके अंदर उन्हें क्या करना होगा, अपनी राज्य की विधायिका से इस्तीफा देना होगा, है ना। और अगर ऐसा नहीं होता है तो चौदह दिन के बाद में उनकी जो लोकसभा की सदस्यता होगी वो भंग कर दी जाएगी या फिर खत्म कर दी जाएगी, समाप्त कर दी जाएगी। ये हमारे लिए बहुत ज्यादा, ये जो तीन चीजें हैं हमारे इंपॉर्टेंट, इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वर्तमान में होने वाले आपके Mains के एग्जाम में भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वन डे एग्जाम्स में भी इंपॉर्टेंट है, है ना। Mains के एग्जाम में आप लोगों को ये सारी चीजें याद करनी है। अगर राज्य विधानसभा और लोकसभा की सीटों की बात कर रहे हैं, दोनों में एक साथ अगर सदस्यता हो गई है तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ एक के खंड दो और एक साथ सदस्यता निषेध अधिनियम उन्नीस सौ पचास के नियम क्रमांक दो के माध्यम से ये बोला जाता है कि चौदह दिन के अंदर राज्य विधायिका से क्या करना होगा, इस्तीफा देना होगा, वरना लोकसभा की सदस्यता चली जाएगी। अगर दो लोकसभा सीटों में एक साथ किसी का चुनाव हो गया है तो वहां पे खेल कौन सा आएगा, जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा तैंतीस का खंड सात, इसमें बोला जाएगा चौदह दिन के अंदर आप अपना क्या करेंगे, जिस सीट से आपको नहीं सदस्य रहना है वहां से इस्तीफा देंगे, वरना क्या होगा, दोनों की दोनों सीट्स में से आपका क्या चल दिया जाएगा, सदस्यता खत्म कर दी जाएगी।
और तीसरा जो आएगा वो हमारा किसमें आएगा, अगर हमारे संसद के दो सदनों में एक साथ हमने क्या कर लिया है, एक साथ चुनाव किया है और दोनों ही सदनों में हम क्या हो गए हैं, निर्वाचित होकर के पहुंच गए हैं, उस समय हमारे पास किसका खेल आ रहा है, एक सौ एक अनुच्छेद, साथ में धारा अड़सठ खंड एक किसका, आपका जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे का। इसमें बोल रहा है दस दिन के अंदर अगर आपने दोनों में से किसी एक सदनों से इस्तीफा नहीं दिया तो आपकी राज्यसभा की जो सीट होगी, प्रतिनिधित्व होगा, वो रिक्त हो जाएगा। अब अगर ये तब की बात है जब दोनों का चुनाव एक साथ हुआ है, लोकसभा का भी और राज्यसभा का, लेकिन अगर आप पहले से किसी एक संसदन के क्या हैं, सदस्य हैं और आपने दूसरे किसी संसदन की क्या की है, चुनाव में पार्टिसिपेट किया है और आप जीत जाते हैं, तो वहां जीतने के दिन से ही आपके पहले वाला जो सदन है वहां का क्या मान लिया जाएगा, आपको रिक्त मान लिया जाएगा। तो ये पूरा का पूरा आप लोगों का मामला है कहाँ का, डुअल मेंबरशिप का, द्विसदनीयता का। इसके बाद में हमारे पास में जो अगली बालिका है, इनका नाम है अनिका जैन। अनिका जैन हमारे छत्तीसगढ़ के रायपुर की तीन साल की एक बालिका है, बच्ची है तीन साल की। इन्होंने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड क्रिएट किया है। इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड ये किया है, इन्होंने छह मिनट बीस सेकंड में दुनिया के एक सौ पंचानवे देशों की राजधानी का नाम लेकर के इन्होंने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट कर दिया है। और ये जो वर्ल्ड रिकॉर्ड है ये कहां पर रजिस्टर हो जाएगा, world wide book of records में। World wide book of records में इनका नाम दर्ज हो जाएगा। साथ ही इनका Indian book of records, Asian book of records, बहुत सारे बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में इनका नाम दर्ज है। और ये हैं कौन, आपकी अनिका जैन, तीन वर्षीय बालिका हमारे रायपुर से। एक सौ पंचानवे देशों की राजधानी बोल करके इन्होंने छह मिनट बीस सेकंड में क्या किया है, वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट किया है। फाइनली हमारे पास में हमारी मधु यादव हैं जो दुर्ग छत्तीसगढ़ से हैं। मधु यादव दुर्ग छत्तीसगढ़ से हैं। इन्होंने राष्ट्रीय पावर लिफ्टिंग प्रतिस्पर्धा जो हुई है वर्तमान में, उसमें बहत्तर किलोग्राम कैटेगरी में क्या किया है, गोल्ड मेडल जीत लिया है। और ये कहां से हैं मधु यादव, ये हैं आपका दुर्ग छत्तीसगढ़ से। तो यहां पर हमारा खत्म होता है छत्तीसगढ़ के current affairs, वो जो हमारे जून महीने के दूसरे हफ्ते में हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहे। कल हम इन पर बेस आपके लिए एमसीक्यू सीरीज लेकर के आएंगे। तब तक हमारे current affairs की इस जर्नी में बने रहेंगे। बेल आइकन प्रेस कर लेंगे, सब्सक्राइब कर लेंगे, current affairs में एक्सेल करेंगे। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।